बुट मॉर्णिए स्ट्रेट्स, लास्ट वीडियो में हमने पार्थी रुचियों के ज्ञानधान के शब्द ज्ञान पार्थे चर्चा के बारे में पड़ा था आज हम पार्ती रुचियों के ज्ञानधान के अभ्यास के बारे में पढ़ेंगे, भाषा मंजुशा के बारे में पढ़ेंगे आपके बुख के पेख नमबर 27, 27 के बारे में हम पढ़ेंगे भुक का प्रेट नंगल के 27 भाषा मंजुशा, 26 हम पाड़ चुके हैं, आप हम पड़ेंगे 27 भाषा मंजुशा के बारे को पड़ेंगे, उसके पहले मैंने आपको पाठाश के बारे के समझाया था, खावाला पाठाश कुप पड़कर प्रश्नों के उत्तर लेखिए, यह मैं आपको समझा चुकी हूँ, इसके पहले वाले विडियो में, आज हम और उसके बार मैंने आदित्तम शब्दों के उत्तर भी आपको समझा चुकी हूँ, आप मुल्यों पे आधारिक प्रश्न को आपके विचार से छोटों को बड़ों के साथ किस प्रकार की शरारत नहीं करना चाहिए, आप अपने जीवन में खेरिकूद और पढ़ाई के बीच में तालमें कैसे बिठाते हूँ, क्या बड़े शरारत नहीं कर सकते, पुस्तर के जीवन को कैसे प्रभावित करती है, इन इन में से किसी एक के बारे में आपको विचार करना है, मूल्यों पे आधारित मतब आपकी स्वयम को आपको आपका आखलन कर रहा है, इसके बाद बारियाती है भाशा मन्जुषा, किसकी बारियाती है, भाशा मन्जुषा, पेल नमबर 27, ठिंकिंग इसके, पढ़ो और जा भी आए, जब किसी शब्द में एक ही व्यम जन दो बार आए, तो उसे क्या कहते है, जैसे कि हमें है ना, ब, च, छ, च, छ, प, च, च, अब जब किसी भी शब्द में एक ही व्यांजन यहां बात व्यांजन की हो रही है इसकी बात हो रही है व्यांजन की हो रही है जब कभी किसी शब्द में एक ही व्यांजन दो बार आये तो उसे हम क्या कहींगे अब ये चात आए, वियंजन है, क्या है ये चात, वियंजन है अब ये एक ही शब्द में, ये शब्द है, बच्चा क्या है हमारा शब्द अग एक ही शब्ड में दो बार चाब व्यांजन आया है तो इसे क्या पहते हैं क्या आपको पता रहें इसे क्या पहते हैं ने जब एक ही व्यांजन किसी शब्ड में दो बार आरे तो हम उसे द्वित्व व्यांजन कहते हैं क्या केते हैं द्वित्व वेंजन केते ही परिभाशा आपसे पुछा गया पुरस्ण है द्वित्व वेंजन किसे केते हैं अगर आपसे ऐसा पुछा गया है या किसे कहते हैं तो आपको उत्तर क्या होगा आपको उत्तर होगा जब किसी शक्त में उत्तर क्या होगा आपको आपको इसी शक्त में एक ही व्यंचंड एक दी वेंचन, दो बार आ जाए, आ जाए, एक दी वेंचन, दो बार आ जाए, या आएंच, उसे विदे वेंचन, कहा जाता हैंए, यह आए जाता हैंए विदे वेंचन, कहा जाता है द्वित्म्य वेंजन कहा जाता है आप सब उचे जाए द्वित्म्य वेंजन की परिमार्शा क्या है तो आप की परिमार्शा क्या होगी जब इसी शंत्र में एक ही वेंजन दो बार आ जाए तो उसे हम द्वित्म्य वेंजन कहेंगे उधारन, मैं आपको बताती हूँ, आपको उधारन लेके, द्वेत्रु एंजल के, जैसरी की, हम सबसे पहला उधारन लखेंगे उसमें, हटी, ह, द, दी, ये निचे में लिखाता है, दो तरीके से लिखाता है, दूसरा आप लिखेंगे, कुट्टी, खामेशुक कहीं कर रखो, आप लाटा, और धी, कुट्टी, तेसरा हम लिखेंगे इसमें, प्रसंद, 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 संटा, मक्पा, बहुस आज़े शक्ते हैं अमारे से, तो यह ऐसे शक्ते आमारे एक्वुमिन षबते होते हैं कि Smok k good दे क्यों क्यों क्योगि अपुसरे एके सब एंधन वं तवेंजन नहींजन है अक पाव गंजनै नहीं चव क्वेंजन सारे आताइा के आताइक अगर आहना के आता है तो परवी आताइक की वागारी जैसे अन्ग Dad वै innych नहींद आप अपीन आसे इस अपार ऊ हालने अन्हींद से वहार सारे छिर कीज़ू है जब एक इम एंजन दोपा राते हैं तो वो वित्रम एंजन लाते हैं अब भाशा मन्युता का दूसरा प्रशन के आध्वनी वाले कुछ शब्द को सी ध्वनी वाले? आध्वनी वाले कुछ शब्द आपको लिखना है अध्वनि यह होता है यह क्या है हमारा आगत स्वर है अब इस स्वर से ध्वनि अब यह क्या है इसंको जाना हिंदी में उर्दू से अनेक ध्वनिया आई है हमारे जो हिंदी भाषा है ना उसमें उर्दू से अनेक ध्वनी आई है जिन्हें नुक्ता कहा जाता है जिन्हें क्या कहा जाता है नुक्ता कहा जाता है इसी प्रकार अंग्रेजी प्रयोग केवन इसी प्रकार अंग्रेजी से भी एक ध्वनी आई है इसी प्रकार लिकते हैं ना, college, इसे क्या उचानल क्या गया है, आगता, क्या है ये, आगता, सब जाने आगता, ये कहों से आया है, ये अंग्रेजी से आई भी एक बनी है, जिसे आगता उचारित किया गया है, ये से की हम लिकते हैं, जिसमें पिंदी नहीं होती है, हौन, ये क्या है, हमारी अमरे जी भाशा की ये उध्वनी है, जो पिंदी में आई नहीं है, तो इसे आख करके उचारित किया जाता है, और इसके कुछ प्रचीत कि आपने है, बॉल, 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 का उच्छारान करते हैं आरे वह समझ में तो ये भाशा मंचुशा के नहारे दो प्रेशन थे अब आगर ध्वनी वाले कुछ अंडी शब्ध लिखिए मैं बता रही हूं आप लोग भुक में लिख लेना जैसे में लिखने न इसी तरह से आप आगर दो निकाले शब्ध लोग कुछ में लिखने ना ठीक है? मैं आपको लिखने बता रही हूं आपर कौन कौन से लिखते हूं शॉप शॉप और शॉप के बाद हम लिखेंगे नाव नॉलिज पिर हम लिखेंगे गॉसिप पिर हम लिखेंगे कॉरबर कॉरबर पिर हम लिखेंगे आफ्ट यह आपको पुपलिकत रात हों आफ आन यह अग्रेजी भाशा के शाथ है जो हमारे हिंदी ने आए है और और लास है हमारा वाकर आगर आज वर से स्टार्ट होने वाले शाथ हैं यह तो आपको आपके बूमें पेश नमबर 28 पर इसको भरना है इस अभ्यास को परना है बागी का अभ्यास मैं आपको अगली वीडिय यह मैं उड़ां इस विल्यों मैं यह जो भाज़ाना है हैं यह